बुशन जोल्डर्स अन्मोल रिष्टों के लिए सॉफ्ट्वियर की गलती का हवाला देते हुए जाज की बात कही है। लोगों को मैसेज आ रहे हैं, उसका बेसिक कारण ये है, जो हमारा software है, जो कोविन पोटल है, उसमें जो provision है, उसकी वज़ा से, चूंकि उसमें auto correction mode का provision है, जब auto correction mode के provision को ठीक तरह से استعمال नहीं किया जाता है, तब इस प्रकार क्या जो संदेश आने की सम्भावना जयादा रह यह कुछ मामले हमारे ध्यान में आए हैं और हमने विभाग को ये कहा है कि इसे सुनिश्चित किया जाए ताके जो एक पूरी की पूरी कैंपेइन की क्रेडिबिलिटी है वो अच्छी तरह से बरकरार रहे इस प्रकार के कुछ 3-4 मामले हमारी जानकारी में आए हैं उन सभी म उसका सुधार किया जाए और आने वाले समय में इस प्रकार की गलती हमारे लोगों के द्वारा फील्ड में दोहराई ना जाए। इस समय अगर हम देखें तो वैक्सिनेशन की सेकंड डोज की अचीवमेंट प्रदेश अकार की 85 प्रतिशत के आसपास है। और अगले एक सब्ता से दस दिन के भीतर हमें पूरी उमीद है कि हम जो तैर टार्गेट है उसे अचीव कर लेंगे। फील्ड में सब लोग एक्टिवेटेड हैं। जिला स्तर पे डेली जो हमारे डीसी और सी एमोज हैं वो उसको रिव्यू कर रहे हैं। यहां राजय स्तर पे मैं लगभग रोज सभी उपायुक्तों और मुख्यचे कित्सा अधिकारियों से बात कर रहा हूं। जो हमारा यह लक्ष्य है 100% vaccination या saturation of vaccination जिसे हम कह रहे हैं। उसे हम अचीव करता हैं। कि नौर, लहौल और सोलन अभी तक शर्थ प्रतिशथ अचीवमेंट कर चुके हैं। बाकी जो जिलें हैं उनमें जो हमारे छोटे जिलें हैं जैसे बिलासपूर है, हमीरपूर है। बाकी जिलें काफी नजदीक हैं अपना टार्गेट अचीव करने के। शिमला में भी ठीक प्रोग्रेस चल रही है। मंडी, कांगडा दो हमारे जो सबसे बड़े जिलें हैं वहाँ अभी हमें उमीद है कि अगले पांच से साथ दिनों के भीतर जितनी पेंडेंसी है वो हम कम्प्लीट कर लेंगे और टार्गेट अचीव करेंगे। फॉर्मेसी की सुविदा अगर आप डायविटीज, हाइपर्टेंशन या स्वास रोगो से फिडित है तो आज ही अपना रेजिस्ट्रेशन करवाथ रेजिस्ट्रेशन वाधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 8988-91010 या फिर 8988-950505 पर